आज के Useful Kitchentips के थ्रू घर और किचन को बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज करेंगे, साथ में पुराने पेटीकोट को चार तरीके से रीयूज करेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। पेटीकोट का यूज हर लेडीज़ करती है साड़ी के साथ, मगर जब ये पुराना हो जाता है या फिर थोड़ा बहुत फट जाता है तो इसे फेंक देते हैं। मगर आज हम इसको चार तरीके से यूज करेंगे, यानी पेट, पुराने पेटीकोट का रीयूज चार तरीके से करेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड, बहुत ही Useful Tips है। आपको इसमें से कोई ना कोई टिप बहुत ही यूजफुल लगेगा ही और आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो सबसे पहला तरीका ये है कि पेटीकोट के कमर वाले हिस्से को इस तरीके से टाइट बांध लेंगे। इसके अंदर जो डोरी है उसे इस तरीके से बांध कर गांठ लगा देंगे। ये देखिए ऐसे गांठ लगाने के बाद डोरी का जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हम पेटीकोट के अंदर डाल देंगे साइड वाले होल से। अब पेटीकोट को साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है ब्लैंकेट। सर्दी ख़त्म हो गई है तो हम ब्लैंकेट को धोकर सुखाकर रख देते हैं। तो ब्लैंकेट को अगर रखने के लिए आपके यहाँ जगह कम है तो आप ब्लैंकेट को रख भी सकती हैं और यूज भी में ले सकती हैं, यानी उसे रखने के बाद भी आप यूज में ले सकती हैं। तो उसके लिए हम ब्लैंकेट को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर मेरा ब्लैंकेट थोड़ा पतला है, इसके लिए मैंने इसके अंदर एक और चादर डाला है। अब जो हमने पेटीकोट के आगे वाले हिस्से को बांधा है उसके अंदर हम ब्लैंकेट को डाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए ऐसे बहुत ही आसानी से चला जाता है और बहुत ही यूजफुल है फ्रेंड। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। अगर आपके घर में जगह कम है ब्लैंकेट वगैरह रखने के लिए तो आप इस टिप को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अंदर डाल दिया है। अब इसके साइड को इस तरीके से इकट्ठा करेंगे और एकदम टाइट ऐसे पकड़ेंगे। अब इसे हम रस्सी से बांध देंगे। आप चाहे तो जिस कलर का पेटीकोट है उसी कलर के रस्सी से बांधे, ज़्यादा अच्छा लगेगा। और बांधने के बाद ये कुछ इस तरीके का चॉकलेट जैसा बन गया है। जैसे चॉकलेट को रैप करते हैं ना, बस वैसे ही ये बन गया है। अब इसे आप गोल तकिए के फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही यूजफुल है और सॉफ्ट तो इतना रहता है ना कि रुई भी इतना सॉफ्ट नहीं रहेगा। मतलब नॉर्मल जो आपका तकिया है उससे ज़्यादा ये सॉफ्ट रहेगा। तो आप चाहे तो इसे यूज करें या फिर इस तरीके से पैक करके अंदर रख दें, तो वो आपकी चॉइस है।
सिलाई मशीन का यूज हम करते हैं सिलाई करने के लिए, मगर इसे ऐसे ही खुला अगर रख देते हैं तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी इसके अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से सिलाई मशीन ख़राब हो जाता है। तो अगर इसका कवर है तो ठीक है, कवर अगर नहीं रहता है तो इसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी जाता है। तो आजकल तो सिलाई मशीन के साथ में ही कवर मिल जाता है, तो उसे आप इस तरीके से लगा सकती हैं। मगर जो ऊपर का इसका कवर है ये भी गंदा हो जाता है। तो मैं कैसे रखती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इसे बार-बार साफ़ करना बहुत ही मुश्किल का काम है। तो इससे अच्छा है कि इसे भी कवर करके रखें। तो उसके लिए पुराना पेटीकोट ले लें, आप चाहे तो इसको बीच में से कट करके ऊपर से सिलाई कर दें। तो इस तरीके से ये उसके लिए एक कवर बनके तैयार हो जाएगा। अगर आप पेटीकोट को काटना नहीं चाहती हैं तो पेटीकोट के ऊपर वाले हिस्से को नीचे वाले हिस्से के अंदर डालें इस तरीके से, यानी पेटीकोट को अंदर के साइड डालते हुए फोल्ड कर लेना है, ऐसे डबल फोल्ड। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से फोल्ड कर लिया है। अब इससे हम अपने सिलाई मशीन को कवर कर देंगे। तो यहाँ पर हमने पेटीकोट को काटा भी नहीं, सिला भी नहीं और बहुत ही अच्छे से कवर बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरीके से अपने सिलाई मशीन को ढक कर रखें, जिससे धूल मिट्टी भी नहीं जाएगा और मशीन ख़राब भी नहीं होगा और इसे बार-बार साफ़ करने का झंझट भी नहीं रहेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको एकदम अच्छे से बंद करके रख दिया है। अब चलिए देखते हैं कि एक पेटीकोट से आप अपने बहुत सारे कीमती सामान को कैसे बचा सकती हैं। तो यहाँ पर हमने पेटीकोट लिया है। जब हम कहीं बाहर जाते हैं ट्रैवलिंग में तो हमारे साथ कुछ पैसे, कुछ ज्वेलरी साथ में रहता ही है। तो हम उसे इस तरीके से पर्स में डालकर अपने पर्स में या फिर अपने लगेज में रख लेते हैं, जिसके लिए हम हमेशा डरते रहते हैं कि कहीं रात में चोरी नहीं हो जाए। तो आप अपने बहुत सारे पैसे और ज्वेलरी पर्स में या लगेज में नहीं रखें। आप उसके लिए एक पेटीकोट ले लें, जो पेटीकोट आप पहनने वाली हैं वही ले लें और पेटीकोट के कमर वाले हिस्से में आगे की साइड हमें इसे लगाना है। ध्यान रखिएगा, जो आगे की साइड रहेगा पहनने के बाद उधर ही लगाना है, पेटीकोट के अंदर, ऊपर नहीं, अंदर की साइड में। और इस तरीके से यहाँ पर लगा दें, मगर यहाँ पर सेफ्टी पिन से इसे नहीं लगाएं, क्योंकि इसमें कीमती सामान आप रखने वाली हैं तो इसे अच्छे से लगाएं। मतलब आप यहाँ पर सुई धागे से सिलाई कर दें, वो ज़्यादा सेफ रहेगा। सेफ्टी पिन का कोई भरोसा नहीं है कि कब खुल जाए और इतना बड़ा रिस्क लेना ठीक नहीं रहेगा। तो आप इस तरीके से पर्स को इस पेटीकोट से अटैच कर दें सिलाई के थ्रू। और पर्स को पेटीकोट के कमर वाले हिस्से में जो पट्टी रहता है उसके नीचे से ही लगाना है। और यहाँ पर आप कोई भी सॉफ्ट पर्स लें, मतलब जो थोड़ा सॉफ्ट हो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको लगेगा नहीं। और अब इसमें आप अपने पैसे, ज्वेलरी जो भी लेके जाना चाहती हैं इसमें डाल दें और उसके चैन को बंद कर दें। अब सीधा कर लें और ये देखिए, यहाँ पर मैंने वाइट कलर के धागे से इसे अटैच किया है जिससे ये दिख रहा है। मगर आप ये गलती मत करना, आपका जिस कलर का पेटीकोट है उसी कलर के धागे से इसको अटैच करें, इससे इसका सिलाई दिखेगा नहीं। क्योंकि कोई कोई साड़ी बहुत ज़्यादा पतली रहती हैं, बहुत ही हल्की रहती हैं, तो उस साड़ी में से ये सिलाई दिखने लगेगा। अगर पेटीकोट के कलर का धागा रहेगा तो बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। अगर आप पेटीकोट को लगेज में रख के लेके जाने वाली हैं तो इस तरीके से फोल्ड करके पर्स को इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड कर दें और लगेज में रख दें। ये दिखेगा भी नहीं और पता भी नहीं चलेगा कि इसमें पर्स भी है। अब यहाँ पर मैंने पुराना पेटीकोट लिया है। अब इसके डोरी को इस तरीके से गांठ लगाएंगे और पेटीकोट के पट्टी को एक जगह इकट्ठा करके डोरी को एकदम टाइट बांध लेंगे और जो एक्स्ट्रा का डोरी है उसे पेटीकोट के अंदर की साइड में डालेंगे इस तरीके से। अब पेटीकोट को इस तरीके से खोल कर रखेंगे, यानी इसके सेंटर को बीच में रखकर ऐसे खोल लेंगे। अब इसमें हम अपने सारे ऊनी कपड़े रखेंगे। अभी गर्मी का मौसम आने वाला है तो ठंड वाले कपड़े हम रखेंगे अंदर, तो उसके लिए कपड़ों को धोकर सुखा लें और फोल्ड करके इस तरीके से पेटीकोट के अंदर रख दें। अब इसे ऐसे नहीं रखेंगे, आठ महीने के लिए हमें इसे रखना है तो इसमें फिनाइल गोली ज़रूर डालें। तो फिनाइल गोली को ऐसे नहीं डालें, नहीं तो कपड़े में दाग हो जाएंगे। टिश्यू पेपर में लेकर अच्छे से रैप कर लें, उसके बाद इसमें रख दें। अगर टिश्यू पेपर में नहीं रखना चाहते हैं तो एक छोटे से पर्स में कई सारे होल कर दें, उसके बाद उसमें फिनाइल गोली डालकर पर्स को इसके अंदर रख दें। अब पेटीकोट के ऊपर वाले हिस्से को इस तरीके से एक साथ पकड़कर सेंटर में अच्छे से पकड़ लेंगे और रस्सी से इसे अच्छे से बांध देंगे। और ये हमने पुराने पेटीकोट को कपड़ा रखने का ऑर्गेनाइज़र बना लिया है। अब इसे आप अपने घर में कहीं पर भी रख दें, धूल मिट्टी भी नहीं जाएगा और ये कपड़े एकदम अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेंगे। तो फ्रेंड, आपको पुराने पेटीकोट के चार रीयूज आइडिया में से कौन सा आइडिया ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में ये भी बताइएगा कि आप दुनिया के किस कोने से मेरे वीडियो को देख रहे हैं।